फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन राइटर Raja Rao की एक फ़ेमस नॉवेल के बारे में, जिसका नाम है Kanthapura. इसे 1929 में लिखा गया था और 1938 में इसे पब्लिश भी किया गया था। फ्रेंड्स, जब ये नॉवेल लिखी गई थी तब इंडिया पर ब्रिटिशर्स का रूल चल रहा था, तो ये जो नॉवेल है ये कॉलोनियल लिटरेचर का हिस्सा है, यानी इस नॉवेल में बताया जाता है कि किस तरह से जो ब्रिटिशर्स हैं वो धीरे-धीरे इंडियंस से उनका हक छीन रहे हैं, उनकी ज़मीनें छीन रहे हैं और इन सब के बीच में जो कास्ट सिस्टम होता है वो भी इंडिया में फैला हुआ है और जो कि इंडियंस को और भी ज़्यादा वीक कर रहा है। इस नॉवेल की story first person point of view से है और इस स्टोरी को सुनाने वाली एक लेडी हैं जिनका नाम है अचक्का। इन सारी चीज़ों के बारे में हम और जानेंगे जब हम इस नॉवेल की summary जानेंगे। अब अगर बात करें राइटर की, तो Raja Rao एक इंडियन अमेरिकन राइटर थे इंग्लिश लैंग्वेज के। उनका जन्म हुआ था 8 नवंबर 1908 में और उनकी डेथ हुई है 8 जुलाई 2006 में। उन्होंने अपनी लाइफ टाइम में बहुत सारे अवार्ड्स जीते हैं, जिसमें Sahitya Akademi award, Padma Bhushan, Neustadt international prize for literature, ये सभी शामिल हैं। अब अगर बात करें उनकी फेमस वर्क्स की, तो उसमें Kanthapura and the serpent and the rope शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और इस नॉवल को पढ़कर समझते हैं। तो इस कहानी की शुरुआत होती है और सबसे पहले हमें अचक्का के बारे में बताया जाता है, जो कि एक बूढ़ी ब्राह्मण विमेन है। इसकी मेमोरी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है और अचक्का ही हमें पूरे Kanthapura की कहानी बताती है। कहानी की शुरुआत में अचक्का बताती है कि Kanthapura एक छोटा सा गांव था वेस्टर्न घाट माउंटेन के पास और इस Kanthapura में स्पाइस की ट्रेडिंग बहुत ज़्यादा होती थी, तो ब्रिटिशर्स की नज़र हमेशा यहाँ पर लगी रहती थी। साथ ही इस गांव की अपनी खुद एक देवी भी थी जिनका नाम था कंचम्मा और सारे जो गांव वाले थे वो इसकी ही पूजा करते थे। साथ ही इस गांव में बहुत ज़्यादा कास्ट सिस्टम भी फैला हुआ था। गांव में कुछ पढ़े लिखे वेल एजुकेटेड ब्राह्मण्स थे जिनमें मूर्ति शामिल था और साथ ही भट्टा शामिल था। ये दोनों ही ब्राह्मण थे जो काफ़ी ज़्यादा पोजीशन रखते थे इस गांव में। लेकिन इनके साथ ही इस गांव में बहुत सारे पॉटर्स थे, वीवर्स थे, जो खेती करने वाले फार्मर्स थे और साथ ही कुछ परिहास थे, यानी छोटी जाति के लोग थे, जो कि गांव के बाहर गांव की सीमा के पास छोटे-छोटे झोपड़े बनाकर रहा करते थे। इन सब के साथ ही इस गांव में एक और इम्पॉर्टेंट पर्सन भी है जिसका नाम है पटेल रंगे गौड़ा और ये भी काफ़ी इम्पॉर्टेंट है इस गांव में।
साथ ही हमें बताया जाता है कि ये जो मूर्ति है, ये गांधीवाद से बहुत ज़्यादा प्रभावित है। यानी ये Mahatma Gandhi के सिद्धांतों को अपनाना चाहता है, नॉन वायलेंस चाहता है और साथ ही जो आसपास के गांव के लोग हैं उन सभी को भी मोटिवेट करता है कि गांधी के सिद्धांतों को अपनाओ, खादी बुनो जैसी चीज़ें। फिर हमें बताया जाता है भट्टा के बारे में, जो कि एक लंगोटधारी ब्राह्मण है और बहुत ही ज़्यादा श्रूड माइंडेड है। यानी इसका काम है कि ये लोगों को पैसे उधार पर देता है और फिर उनसे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट वसूलता है। और साथ ही ये जो रंगे गौड़ा है, इसके बारे में कहा जाता है कि ये बहुत ही ज़्यादा धूर्त तो है, लेकिन ये ऑनेस्ट इंसान है। इस ये झूठ नहीं बोलता, लेकिन पैसे कमाने में इसे भी बड़ा मज़ा आता है। अब कहानी थोड़ी आगे बढ़ती है और एक दिन ये जो मूर्ति है, इसे अहक्का नाम के इसके एक दोस्त के घर के पीछे शिवलिंग मिलता है। ये इस शिवलिंग को वहाँ स्थापित कर देता है और बहुत ही जल्द जितने भी ब्राह्मण हैं वो वहाँ पर पूजा करने आना शुरू कर देते हैं। अब जब ये शिवलिंग वहाँ स्थापित हो गया तो मूर्ति कहता है कि अब उन्हें एक हरि कथा करानी चाहिए। तो इस तरह से हरि कथा के लिए पैसे जमा किए जाते हैं और जय रामाचार नाम का एक आदमी वहाँ पर ये हरि कथा कहने आता है। इस हरि कथा के बीच में वो Mahatma Gandhi के द्वारा किए गए वादे के बारे में भी बात करता है कि कैसे उन्होंने वादा किया है कि वो इंडिया को ब्रिटिशर्स से ज़रूर बचाएंगे। इससे एक तरह की लोगों में हलचल पैदा होती है, खासकर ये जो मूर्ति है वो बहुत ही ज़्यादा प्रभावित होता है। अब इसी बीच इस गांव में एक मुस्लिम पुलिसमैन आता है जिसका नाम है बड़े खां। ये जो बड़े खां है ये पूरे गांव में रहने के लिए जगह ढूंढता है, लेकिन कोई भी इसे जगह नहीं देता है। तो इसलिए परेशान होकर ये यहाँ से थोड़ी दूर एक साहिब के पास जाता है। ये जो साहिब है इनका अपना खुद का एक कॉफ़ी स्टेट है, कॉफ़ी स्टेट के मालिक हैं, तो वो इस बड़े खान को रहने के लिए जगह देते हैं और बड़े खान कहीं ना कहीं इससे गांव वालों से नाराज़ भी हो जाता है कि उन्होंने उसे अपने साथ रहने नहीं दिया। उधर ये जो मूर्ति है ये धीरे-धीरे गांधीवाद को फैलाने में लग जाता है। गांव वालों को ये सिखाता है कि हमें ब्रिटिशर्स के कपड़े नहीं एक्सेप्ट करने चाहिए, अपने द्वारा खुद से खादी बुननी चाहिए, वूल बुनना चाहिए और अपने पहने हुए कप बनाए हुए कपड़े पहनने चाहिए। लेकिन ये जो भट्टा है इसे गांधीवाद बिल्कुल नहीं पसंद, क्योंकि इसे लगता है कि अगर गांधीवाद का सिद्धांत फैल गया तो इसकी कमाई का जरिया रुक जाएगा। तो ये सारे ब्राह्मण्स की एक पार्टी बनाता है। ये देखता है कि मूर्ति जो है वो छोटे कास्ट के लोगों से भी मिल रहा है, उन्हें भी समझा रहा है खादी बनाने के लिए। तो ये सभी ब्राह्मणों को भड़काता है कि देखो मूर्ति कैसे नीच जाति के लोगों से मिल रहा है, तो हमें भी कुछ करना चाहिए, वरना हमारा ये जो ब्राह्मण धर्म है ये संकट में आ जाएगा, इसमें प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगे। तो इसी के साथ ये सभी जो ऊंची कास्ट के ब्राह्मण लोग हैं ये अपनी खुद की एक पार्टी बनाते हैं, जिसमें गांव के इम्पोर्टेंट लोग, मंदिर के पुजारी, इस भट्टा की पत्नी, मूर्ति की माँ, ये सभी शामिल हो जाते हैं।
उधर ये जो मूर्ति है उसे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ब्राह्मण इसका विरोध कर रहे हैं, ये अपने काम में जुटा रहता है और धीरे धीरे इस गांव में एक बहुत ही अमीर विडो रहती है जिसका नाम है रंगम्मा। वो अपने पति के बड़े से घर में रहती है। वो मूर्ति के काम से बहुत प्रभावित हो जाती है। उसे लगता है कि मूर्ति जो कह रहा है वो बहुत सही है और इसलिए वो मूर्ति के इस गांधीवाद में उसकी मदद करना शुरू कर देती है। उसी समय गांव में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्वामी आते हैं मैसूर से और वो देखते हैं कि कैसे मूर्ति जो है वो उनके जो हमेशा से चले आ रहे जो कास्ट सिस्टम है उसका विरोध कर रहा है। तो वो इससे बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाते हैं और मूर्ति और उसके पूरे परिवार यानी उसकी जो माँ है उसे भी सोसाइटी से बाहर निकाल देते हैं, क्योंकि वो मूर्ति को एक लाश उठाते हुए देख लेते हैं और उन्हें ये सहा नहीं जाता कि एक ब्राह्मण ऐसा काम भी कर रहा है। अब ये जो मूर्ति की माँ है इसे जैसे ही बाहर निकाल दिया जाता है तो वो ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाती और नदी के किनारे उसकी डेथ हो जाती है। मूर्ति को इस बात से बहुत दुख होता है, लेकिन आखिर में मूर्ति जो है वो इस रंगम्मा के घर में चला जाता है। अब आगे इस कॉफ़ी स्टेट के बारे में बताया जाता है कि साहिब के इस कॉफ़ी स्टेट में जो भी कूली वर्कर्स काम करते हैं उनके साथ बहुत ही गलत ट्रीटमेंट होता है। उनसे बहुत ज़्यादा काम करवाया जाता है लेकिन उनके काम के उन्हें सही पैसे नहीं दिए जाते हैं। साथ ही ये जो साहिब है वो उन्हें एक तरह से फोर्स करता है कि वो अपने सारे पैसे शराब पीने में खर्च करें और इसलिए इनके पास खुद के ज़्यादा पैसे भी नहीं होते कि ये इस कॉफ़ी हाउस को छोड़कर कहीं और जा सकें। लेकिन ये जो मूर्ति है इसे खबर मिलती है कि यहाँ इस कॉफ़ी स्टेट पर इस तरह की चीज़ें हो रही हैं और वो डिसाइड करता है कि वो इन कूलियों को पढ़ाएगा लिखाएगा ताकि कम से कम उन्हें नॉलेज हो जाए, थोड़ी बहुत वो पढ़ लिख लेंगे तो वो अपना फ्यूचर आगे खुद से डिसाइड कर लेंगे। साथ ही ऐसा करने में एक ब्राह्मण क्लर्क जिसका नाम है वासुदेव, वो इनकी मदद करता है। वो भी इनके साथ जाता है मूर्ति के साथ और सभी कूली वर्कर्स को पढ़ाने की कोशिश करता है। लेकिन एक दिन ऐसे ही ये पढ़ा रहे होते हैं, क्लास चल रही होती है, तभी वहाँ बड़े खां आ जाता है और इन वर्कर्स को वो पढ़ाने नहीं देता है। बड़े खां पहले से ही गांव वालों से नाराज़ है कि उन्होंने उसे रहने की जगह नहीं दी, तो वो अपना गुस्सा जो है वो मूर्ति और वासुदेव पर उतारता है। अब इन सब के बीच में बहुत ज़्यादा हंगामा हो जाता है और कुछ औरतें जो हैं वो बड़े खां की दाढ़ी पकड़कर उसे झिझोड़ देती हैं। साथ ही जो बाकी के कुली वर्कर्स हैं वो भी यहाँ पर जो ब्रिटिशर्स हैं और साहिब के लोग हैं उन पर हमला कर देते हैं। तो ये जो मूर्ति है उसे बड़ा बुरा लगता है क्योंकि वो तो गांधीवाद का फॉलोअर है, उसे नॉन वायलेंस चाहिए, तो जो कुछ भी हंगामा होता है इसकी जिम्मेदारी वो अपने ऊपर लेता है और तीन दिनों का एक व्रत रखता है, साथ ही जाकर मंदिर में बैठता है।
लेकिन इन सब का अच्छा प्रभाव भी पड़ता है और रचन्ना नाम का एक कूली जो होता है, वो इस साहिब का कॉफ़ी स्टेट छोड़ देता है और मूर्ति के साथ आकर Kanthapura में रहना शुरू कर देता है। मूर्ति जो है वो पटेल रंगे गौड़ा से जाकर मिलता है, उसे अपने प्लान के बारे में बताता है और कहता है कि ये जो गांधीवाद है ये कितना ज़्यादा ज़रूरी है, अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ हमें कैसे एक साथ खड़ा होना होगा। तो पटेल रंगे गौड़ा इसके आइडिया से बहुत इन्फ्लुएंस होता है और ये दोनों मिलकर इस विलेज में, Kanthapura में एक विलेज कांग्रेस फॉर्म करते हैं और ये कहते हैं कि गांधी जी ने जो कांग्रेस खोली है, कांग्रेस ऑफ इंडिया, ये उसी का एक छोटा हिस्सा है। साथ ही ये जो मूर्ति है ये इस रचन्ना से मिलने उसके घर जाता है। अब रचन्ना जो है वो एक परिया है, तो मूर्ति ब्राह्मण होकर उसके घर जाने में थोड़ा झिझकता है। साथ ही ये जो रचन्ना है इसकी वाइफ है रांची, वो मूर्ति को दूध पीने का ऑफ़र देती है, उन्हें दूध पीने के लिए देती है। तो मूर्ति को उसमें भी थोड़ी झिझक होती है, लेकिन अपनी झिझक को ओवरकम करके वो उनके घर भी जाता है और दूध भी पीता है। लेकिन जब वो वहाँ से वापस आता है तो पहले अपना शुद्धिकरण करता है और उसके बाद अपने घर जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि वो एक ब्राह्मण परिवार में पैदा हुआ है और कहीं ना कहीं उसके रूट्स जो हैं वो उसे ज़्यादा इन परिहा के करीब आने नहीं देते। अब यहाँ पर इस तरह से ये नेशनल मूवमेंट शुरू हो चुका है। पूरे गांव के लोग जो हैं वो मूर्ति की बात मानकर, जितने भी छोटे कास्ट के लोग हैं उन्होंने पढ़ना लिखना शुरू कर दिया है। तो ये जो भट्टा है इसे जल्दी ही रियलाइज़ हो जाता है कि अब यहाँ पर गांधीवाद फैलता जा रहा है और ब्राह्मण जो हैं वो कमज़ोर होते जा रहे हैं। तो वो डिसाइड करता है कि उसे ही कुछ करना पड़ेगा। ऐसा करने के लिए वो पुलिस में जाकर कंप्लेन करवाता है और पुलिस जो है वो रंगम्मा के घर आती है मूर्ति को अरेस्ट करने के लिए। अब ये सारी चीज़ों के बीच में ये जो रचन्ना है वो ज़ोर से आवाज़ लगाता है, Mahatma Gandhi की जय, और इसी के साथ जाकर वो पुलिस वालों पर हमला करना शुरू कर देता है। ये जो पुलिस वाले हैं ये भी अपनी तरफ से गांव वालों पर हमला करते हैं, उन्हें मारते हैं और सत्रह लोगों को अरेस्ट करके ले जाते हैं। साथ ही वो मूर्ति को भी अरेस्ट कर लेते हैं। अब समय के साथ ये सारे जो सत्रह लोग बाकी थे उन्हें तो पुलिस रिलीज़ कर देती है, लेकिन मूर्ति अभी भी जेल में है। तो ये जो रंगम्मा है ये एक बड़े एडवोकेट एडवोकेट शंकर को हायर करती है कि वो मूर्ति को जेल से छुड़ाए। मूर्ति कहता है कि मुझे किसी भी तरह के लॉयर की ज़रूरत नहीं है, मैं ऐसे ही रहूँगा। लेकिन एडवोकेट शंकर बताते हैं कि ये जो मूवमेंट तुमने शुरू किया है उसे एक लीडर की ज़रूरत है और वो लीडर तो तुम ही हो, तो तुम्हें तो बाहर आना ही पड़ेगा, वरना इस लीडरशिप को कौन संभालेगा। और इस बात को सुनकर मूर्ति जो है वो रिलीज़ के लिए तैयार हो जाता है।
उधर गांव में ये जो रंगम्मा है उसने इस पूरे मूवमेंट की बागडोर संभाल ली है। इसके साथ ही एक परियाहा वुमेन है जिसका नाम है रत्ना, वो भी इनकी मदद करती है और ये सभी मिलकर अभी भी गांधीवाद फैलाने में जुटे हैं, नॉन वायलेंस फैलाने में जुटे हैं और गांव वालों को मोटिवेट कर रहे हैं कि वूल बुना जाए, खादी बुनी जाए और जो अंग्रेज़ों का कपड़ा है उसे बिल्कुल बॉयकॉट कर दिया जाए। अब ये जो मूर्ति है इसे काफ़ी समय के बाद आखिरकार जेल से निकाल दिया जाता है, ये जेल से रिलीज़ हो जाता है। लेकिन रिलीज़ होने के साथ ही दोबारा से ये इस गांधी मूवमेंट में अपनी हिस्सेदारी को बढ़ा देता है। हर रोज़ ये गांव वालों से बात करता है, उन्हें सच बोलने को कहता है, ब्रिटिशर्स का विरोध करने को कहता है। साथ ही इस बीच में जो डांडी मार्च था, गांधी जी का एक बहुत ही पॉपुलर मूवमेंट रहा था जहां वो समुद्र से नमक बना रहे थे और ब्रिटिशर्स के सॉल्ट को बॉयकॉट कर रहे थे। तो यहाँ पर ये जो गांव वाले हैं उन्हें जानकारी मिलती है कि गांधी जी जो हैं वो समुंदर में जाकर नमक बनवाएंगे, डांडी मार्च करेंगे और ये लोग भी गांधी जी की जय करके उसी तरीके से उसी समय नदी में उतरने की तैयारी करते हैं कि जिस तरह गांधी जी उस समय समुद्र में जाएंगे ठीक उसी तरह हम भी नदी में जाकर उनके इस मूवमेंट को सपोर्ट करेंगे। जितने भी पुलिसर्स हैं वहाँ पर, पुलिस ऑफिसर्स हैं, वो पूरी कोशिश करते हैं कि ऐसा ना हो सके और इस बीच में काफ़ी मारपीट भी होती है। लेकिन जैसा कि मूर्ति ने कहा, गांव वाले इस मिशन को, इस मूवमेंट को सक्सेसफुल बनाते हैं और धीरे-धीरे ये जो मूवमेंट है ये बढ़ती चली जाती है। मूर्ति को कई बार फिर से अरेस्ट किया जाता है, लेकिन ये जो मूर्ति के फॉलोअर्स हैं वो हार नहीं मानते हैं। अब इन सभी के बीच में एक बात और उठती है कि ग-, ज़्यादातर जो गांव वाले हैं, जो गरीब गांव वाले कूली वर्कर्स हैं, वो इतनी बुरी स्थिति में इसलिए भी हैं क्योंकि उनका सारा पैसा शराब पीने में खर्च हो जाता है। तो इस तरह से Kanthapura के एक सौ उनचालीस गांव वाले जो हैं वो डिसाइड करते हैं कि आज सुबह ही वो इस कॉफ़ी एस्टेट पे जाएंगे और इसके आसपास के जितने भी शराब की दुकानें हैं उन सभी को तोड़ देंगे। जो पुलिस इंस्पेक्टर हैं वो मूर्ति से कहते हैं कि वो ऐसा नहीं कर सकते, इस पर उन्हें अरेस्ट किया जाएगा, लेकिन मूर्ति उनकी बात को नज़रअंदाज कर देता है। और ये जितने भी यहाँ पर परिहा हैं, साथ ही गांधीवाद के फॉलोअर्स हैं, ये क्या करते हैं, जाकर आसपास के जितने भी जो भी यहाँ पर शराब की दुकानें हैं उन सभी को तोड़ देते हैं। साथ ही इनकी मदद करने के लिए आसपास के गांव के लोग भी आ जाते हैं, जिसमें संथापुरा गांव के लोग भी शामिल हैं। तो इनका ये जो सत्याग्रह मूवमेंट है ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर होता है और इससे कई शराब की दुकानों को नष्ट भी कर दिया जाता है। अब अगले हफ्ते जो है ये जो गांव वाले हैं ये और भी ज़्यादा शराब की दुकानों को तोड़ने के लिए प्लानिंग करते हैं और धीरे-धीरे ये मूवमेंट बढ़ता चला जाता है और आखिरकार 24 शराब की दुकानों को बंद कर दिया जाता है। लेकिन ऐसा करने में ये जो पुलिस वाले हैं ये गांव वालों पर बहुत एग्रेसिवली हमले करते हैं और इन हमलों में रंगम्मा, रत्ना और मूर्ति इन तीनों को काफ़ी चोट आती है।
अब इस तरीके से धीरे धीरे गांव में जो प्रदर्शन का माहौल है वो बढ़ता चला जाता है। पुलिस भी जो है वो भी पूरी तरह से तैयार है कि अब ये जो Kanthapura के लोग हैं इन्हें यहाँ रहने नहीं दिया जा सकता, ये ब्रिटिशर्स की बात बिल्कुल नहीं सुन रहे हैं और ये डिसाइड करते हैं कि जो भी Kanthapura की ज़मीन है उन सभी पर ब्रिटिश गवर्नमेंट कैप्चर कर लेगी और इन्हें दूसरे लोगों को बेच देगी। Kanthapura के गांव वालों को भी पता है कि अब उनके साथ क्या होना वाला है, तो वो भी पूरी तरह से तैयार हो जाते हैं कि अब वो एक बिना रुके प्रोटेस्ट करते ही रहेंगे और उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि इसका क्या इफ़ेक्ट होगा। सारे गांव वाले जो हैं वो ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट करना शुरू कर देते हैं और इस बात से ब्रिटिशर्स भी जो हैं वो पूरी तरह तैयार हैं। वो डिसाइड करते हैं कि वो अब सिर्फ हमले ही नहीं करेंगे बल्कि गोलियां बरसाने में भी नहीं सोचेंगे। इसी बीच एक जो प्रोटेस्टर है वो गांधी जी के नाम का एक फ्लैग, एक झंडा लहरा देता है और झंडा लहराना एक तरह से कह सकते हैं वॉर को या जंग की शुरुआत माना जा सकता है। तो जैसे ही वो झंडा लहराता है सारे ब्रिटिशर्स जो हैं वो गांव वालों पर गोलियां बरसाना शुरू कर देते हैं। जितनी भी औरतें हैं वो गन्ने के खेतों में जाकर छुपने लगती हैं, लेकिन ब्रिटिशर्स जो हैं वो वहाँ पर नहीं रुकते और सभी गांव वालों को ढूंढ ढूंढ कर उन्हें मारना शुरू कर देते हैं। यहाँ पर जो गांव की कुछ औरतें बची हैं वो डिसाइड करती हैं कि अब वो यहाँ नहीं रह सकती, उन्हें इस गांव से भागना पड़ेगा। लेकिन भागने से पहले ये जो रचन्ना की वाइफ थी रांची, वो डिसाइड करती है कि वो पूरा विलेज जला देगी और वो जाकर पूरे गांव में आग लगा देती है। और आग लगाने के बाद कई सारी औरतें जो हैं वो जंगल के रास्ते भागकर Kanthapura से दूर चली जाती हैं। और जब वो दूसरे गांव में जाती हैं जिसका नाम है काशीपुरा, तो वहाँ पर उनका स्वागत किया जाता है और पिलग्रिम्स ऑफ महात्मा कहकर उन्हें उस गांव में रखा जाता है। साथ ही बताया जाता है कि Kanthapura में रहने वाले जितने भी लोग थे उनमें से ज़्यादातर लोगों की या तो डेथ हो गई या वो Kanthapura छोड़कर चले गए। अचक्का इस कहानी के एंड में बताती है कि मूर्ति को जेल से बाद में रिहा कर दिया गया था, लेकिन उसने गांधी जी को फॉलो करना बंद कर दिया। इतने सारे गांव वालों की डेथ देखकर उसने डिसाइड किया कि वो गांधी जी को फॉलो नहीं करेगा और अब वो जवाहरलाल नेहरू को फॉलो करता है। रंगम्मा अभी भी जेल में है, उसकी रिहाई की कोशिश की जा रही है और Kanthapura लौट कर सिर्फ एक ही आदमी गया है जिसका नाम था पटेल रंगे गौड़ा। और वो अचक्का को बताता है कि गांव की जितनी भी ज़मीन है वो बॉम्बे में रहने वाले लोगों को बेच दी गई है। और यहाँ पर फ्रेंड्स ये नॉवल ख़त्म होती है। तो फ्रेंड्स ये थी Raja Rao की नॉवल Kanthapura. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।